Hello my dear students, welcome to the session. बेटा myself Vivekanand from Alpha Plus. जैसा कि हम सभी जानते हैं, Last 7 डेज, सिर्फ 7 डेज का टाइम बचा है हमारे एग्जाम में, तो कुछ बहुत ज़रूरी, Important और यूज़फुल टिप्स आप सबके लिए जो आपको एग्ज़ाम में बेहतर करने में बहुत हेल्प करेगा। अच्छा जी, टिप्स सुनिए ज़रा। Number 1, study with ease. Pressure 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 नहीं बेटा, ये प्रेशर को छोड़ दीजिए, बिल्कुल आराम से थोड़ा आनंद के साथ पढ़ेंगे तो एग्जाम में जो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है वो अच्छे से निकल जाएगा। सेकेंडली और थर्ड, थर्ड पॉइंट बेटा, नए टॉपिक्स और पुराने टॉपिक्स। अभी Last 7 Days में मैं बिल्कुल यही कहूँगा कि कोई नया टॉपिक करने की ज़रूरत नहीं है, भले ही वो बहुत आसान ही क्यों ना हो, नहीं करना है। आपने पिछले 6 महीने जितना कुछ अच्छे से पढ़ा हुआ है उसी को please keep revising. Next thing, organise your study schedule, बहुत ज़रूरी है। देखिए, अ, मानव ह्यूमन बीइंग को कोई भी बांध के नहीं रख सकता। आपने देखा होगा, अ, कभी भी टाइम टेबल के हिसाब से कोई चलने वाला है नहीं। आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम के लिए अपने आप को थोड़ा सा बांध दिया, मतलब मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ, मैं फोर्स कर रहा हूँ आपको बेटा अपना थोड़ा सा ना टाइम इस तरीके से बना लीजिए कि जो Last 7 Days है ये अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाए और आपका ज़्यादा से ज़्यादा समय पढ़ने में लगे। अ, क्वेश्चन सॉल्विंग स्किल और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना, ये सारी चीज़ें अभी बात करते हैं इन पे। नेक्स्ट थिंग भाई, फिफ्थ पॉइंट है आपका easy topic versus difficult topic. इसमें मैं बोलना चाहूँगा, मैं जब एग्जाम होने वाला होगा उसके पिछले दिन भी एक वीडियो डालूंगा, तो ज़रा ध्यान से सुनिए। देखिए, अ, अभी के लिए राइट now, अ, कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हमें बहुत अच्छे लगते हैं, कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो सबके लिए आसान होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें समझिए। देखिए ऐसा हो सकता है कि सबके लिए आसान होने वाला टॉपिक जो यूजुअली समझा जाता है वो हमारे लिए मुश्किल हो, या सबके लिए आसान होने वाला टॉपिक सच में हमारे लिए आसान है। तो बेटा उस तरह का सिलेक्शन आपको करना पड़ेगा। ये बात बहुत गहरी है, इसमें कंफ्यूज मत होइए। तो एग्जाम में या अदरवाइज भी आपके लिए क्या इजी टॉपिक्स हैं और आपके लिए क्या मुश्किल टॉपिक्स हैं, that should be very very clear. अभी भी राइट now जो चीज़ें आपको आसान लगती हैं और आपने पहले से पढ़ी हुई हैं, नया नहीं, जो चीज़ें आपको आसान लगती हैं और आपने पिछले 6 महीने अच्छे से पढ़ा है उनको, बेटा उनको तो अच्छे से कर ही लीजिए। और टफ में डरने की ज़रूरत नहीं है। जब आसान टॉपिक्स आप करते चले जाएंगे इस एक हफ्ते में, रिवाइज जब करेंगे, देखेंगे अरे वाह ये तो हो गया हो गया, तो आपके अंदर नेचुरली, नेचुरली विश्वास जागेगा और जो टफ टॉपिक्स लगते हैं आपको जो आपने पहले पढ़े हैं वो भी आराम से होने लग जाएंगे। प्रेशर नहीं लेना बेटा बिल्कुल भी। नेक्स्ट थिंग, ये जो 6 पॉइंट लिखा है बेटा आपके सामने, more and more questions. Okay let me tell you, मैं वैसे भी अदरवाइज भी बताता रहा हूँ, क्लासेस में बताता रहा हूँ, अभी भी बता रहा हूँ बेटा, जो आप टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं या जिस भी बुक से आपने तैयारी की है, अलजेब्रा एनालिसिस, calculus, whatever whatever, complex analysis, probability, stats, whatever. तो बच्चे जो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस होते हैं उस तरह के एज इट इज उस तरह के क्वेश्चन तो इतने बड़े एग्जाम में नहीं आते, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं आते। तो आप सबके लिए सलाह है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर करें, ज़रूर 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 करें। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन खाली ये नहीं कि मैं जो मान लीजिए पर्टिकुलरली मैं NET का एग्जाम देने जा रहा हूँ तो मैं पी पी वाई क्यू सिर्फ NET का ही करूँगा, नहीं। NET के बच्चे को NET के लेवल वाला सारा कर लेना चाहिए। NET के क्वेश्चंस करिए पीवाई क्यू, GATE के क्वेश्चंस करिए पीवाई क्यू के, और जैम के तो ज़रूर करने हैं। बच्चा कहेगा सर जैम का तो एग्जाम एमएससी के लिए होता है और हमारा तो NET बहुत अच्छा लेवल है। बेटा मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ, जैम के क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चन इतने अच्छे हैं कि वो NET के लेवल को भी पार कर जाएं, तो वो नहीं छोड़ना है आप लोगों को, प्लीज़ ध्यान रखिएगा। लाइकवाइज अगर GATE का एग्जाम दे रहे हैं तो इक्विवेलेंटली आपको NET के पीवाई क्यूज भी कर लेने चाहिए और जैम के भी। ये पॉइंट बहुत अच्छा है। अभी एक हफ्ते का समय है, अब प्लीज पूरा का पूरा अपने आप को क्वेश्चन सॉल्विंग स्किल में लगाइए। ठीक है, आप लोगों ने पहले भी तैयारियां की हुई होंगी, आप लोगों ने क्वेश्चंस पहले भी किए होंगे, लेकिन पीवाईक्यू अगर एक बार देख लेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। NET में क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते हैं, GATE में क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते हैं, IIT-JAM में क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते हैं। स्टिल स्टिल टाइप पता लग जाती है बच्चे को और उस टाइप का क्वेश्चन दोबारा अपीयर, दोबारा तिबारा अपीयर होता रहता है। बेटा आपको बिल्कुल परेशानी नहीं आएगी। अब सबसे बड़ी कमी क्या रहती है बच्चे की, तैयारी तो सभी लोग करते हैं, बच्चे की सबसे बड़ी कमी ये रहती है कि वो क्वेश्चंस, ये जो पीवाई के क्वेश्चंस है उस तरह के क्वेश्चंस नहीं करता है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस करेंगे भी अगर असाइनमेंट यहाँ वहाँ से, तो उस तरह के क्वेश्चंस उसमें होते नहीं है। प्लीज़ इसको नेगेटिव ना लें, आपके फायदे के लिए है। अगर आपको अपनी तैयारी को बेस्ट, सबसे बढ़िया तरीके से प्रोपेल करना है, सबसे बढ़िया तरीके से उसका यूज करना है, तो यही तरीका है। ये एक हफ्ते का टाइम आप सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करने में लगाइए। पीवाईक्यू सबके लिए अवेलेबल है, NET के, GATE के, IIT-JAM के, इंटरनेट पे है। प्रिंट निकाल लो, प्रैक्टिस करिए। ओके, लास्टली जैसे कि आप लोग देख ही पा रहे हैं बेटा, कॉन्फिडेंस में क्रॉस लगा हुआ है। देखिए मैं पर्सनली बोलूँगा कॉन्फिडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। प्लीज़ क्वेश्चन सामने आएगा या कोई टॉपिक सामने आएगा तो ये नहीं कि मैं टॉपिक को मतलब बिल्कुल ही ऐसा करके रख दूंगा वैसा करके रख दूंगा, इस तरह की बातें सुन, सुनते हैं वो ठीक नहीं है। टॉपिक सामने आता है, क्वेश्चन सामने आता है, बेटा उसको प्रणाम करो और कुछ निकालने की कोशिश करो उसमें से। उसको इस तरीके से नहीं मैं तो चैंपियन हूँ इस टॉपिक का या मैंने ये बहुत अच्छे से पढ़ा है, मैं तो बिल्कुल नहीं, ये ये एटीट्यूड ही गलत है। वी आर सीकर्स, हम चाहे कितना ही पढ़ लें, there is always there is always a scope of new things. आपको भी पता है, आपको इतने बड़े लेवल पे आ गए हैं आप, school level, then graduation, then post graduation, NET, GATE, ये जो भी है, उसके बाद भी आपको पता है कि पढ़ने के लिए बहुत बहुत कुछ है। तो बेटा इस तरह का ये कॉन्फिडेंस क्या होता है, ये ऐसे नहीं है। यहाँ तो ये भी नहीं है ना कि ये लिमिटेड आपका टॉपिक है या इस किताब से ये दस क्वेश्चन है इसी में से आएगा एग्जाम में, नहीं। तो ये कॉन्फिडेंस वाली चीज़ छोड़ दीजिए, क्वेश्चन को, क्वेश्चन पेपर को प्रणाम कीजिए, टॉपिक को प्रणाम कीजिए, एंड जितना आपने सीखा हुआ है प्लीज़ उसको अप्लाई करने की कोशिश करो। ये थोड़ा मतलब अहंकार जैसी चीज़ बच्चे में नहीं होनी चाहिए। आप स्टूडेंट ही तो हैं, आप भी और हम भी, ठीक है बेटा। तो ये सारे टिप्स थोड़ा अपने ऊपर लगाइए और इसका बेनिफिट उठाइए। चलिए, thank you very much, thank you.